Welcome to Daksh Academy Ladwa YouTube channel. बच्चों, आज हम ADJECTIVE का एक practice test करेंगे जिसमें 20 क्वेश्चंस होंगे और ये आपके जितने भी कमिंग एग्जाम होंगे उन सभी में बहुत हेल्पफुल होने जा रहे हैं। तो आप साथ साथ प्रैक्टिस कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा जो आपके मार्क्स आते हैं, और हम इसमें साथ साथ आपको एक्सप्लेन भी करेंगे और लास्ट में जो है बच्चों एक आंसर की भी आपको दी जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन बच्चों, this building is dash than that. अब यहाँ पे बताइएगा बच्चों क्या आएगा। देखिएगा जब हम बिल्डिंग्स को कंपैरिजन करते हैं, थिंग्स को कंपैरिजन करते हैं, तो बच्चों हम ओल्ड की फॉर्म जो ओल्डर और ओल्डेस्ट लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे क्या आएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, is there dash milk in the jug. अब यहाँ पे बच्चों देखिएगा सम और एनी में से आपको सेलेक्ट करना है, क्योंकि इंटेरोगेटिव जब फॉर्म होती है तो उसमें हम यूज़ करते हैं बच्चों एनी। नेगेटिव और इंटेरोगेटिव में एनी आता है और एफर्मेटिव में आपका आता है सम। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, the bank is dash to the post office. देखिए बच्चों यहाँ पे टू लगा हुआ है तो टू के साथ नेक्स्ट आएगा, the bank is next to the post office. Nearest का मतलब होता है बच्चों आसपास। ओके, जैसे यहाँ पे देखिए कोई चीज़ है तो इसके आसपास ये यहाँ पे आ जाएगा, तो नेक्स्ट जैसे टू है तो यहाँ पे क्या आएगा बच्चों नेक्स्ट, तो इसका मतलब ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है जी, नेक्स्ट देखते हैं, the headmaster will punish dash of you. Yes, देखिएगा बच्चों इसमें ईच और एवरी में कन्फ्यूजन है। अब बच्चों ध्यान से देखिएगा, मान लीजिएगा एक ग्रुप है यहाँ पे, उसमें अलग अलग पर्सनस हैं यहाँ पे। ओके, जब हम इस ग्रुप की बात करते हैं सारे की तो एवरी आता है, ठीक है, लेकिन जब हम इसमें से हर एक पर्सन के बारे में बात करेंगे तो फिर यहाँ पे हम ईच यूज करेंगे। तो इसका मतलब क्या है बच्चों, यहाँ पे क्या आएगा आपका ईच, ईच ऑफ यू, यानी कि जो हेडमास्टर साहब हैं वो आपको सभी को क्लास में से हर एक को पुनिश करेंगे। ओके, तो नेक्स्ट देखते हैं बच्चों यहाँ पे इसी तरह से बच्चों अगर आपको कन्फ्यूजन आता है तो इसमें हमने डिटेल वीडियोज और भी बनाई हुई है हमने, जिसमें आपको कंप्लीट ADJECTIVE की जानकारी मिल जाएगी, तो आप वहाँ से भी ज़रूर देखिएगा। There are no dash than five benches in this room. अब यहाँ देखिएगा बेंचेज को आप काउंट कर सकते हैं, तो काउंट कर सकते हैं तो इसका मतलब क्या है, दूसरा देखिएगा यहाँ पे then लगा हुआ है, यानी कि आपका बच्चों क्या आएगा यहाँ पे कंपैरेटिव आना है। तो काउंट करने के लिए बच्चों हम फ्यू की जो फॉर्म्स हैं वो यूज करते हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, क्योंकि कंपैरेटिव डिग्री आनी है तो फ्यूअर आएगा आपका। नेक्स्ट देखते हैं, I have still dash rupees left with me. तो इसकी सेंस देखिएगा जरा बच्चों, सेंटेंस की सेंस क्या निकल रही है कि अभी भी कुछ पैसे बचे हुए हैं, और जो काउंटेबल होते हैं उनके लिए हम फ्यू का यूज करते हैं बच्चों। तो यहाँ पे देखिएगा अभी भी कुछ बचे हुए हैं तो फ्यू तो नेगेटिव में आएगा, आप फ्यू थोड़े से बचे हुए हैं अभी, इसका मतलब क्या है बच्चों बी ऑप्शन आपका यहाँ पे आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, यस देखिएगा He is the dash of the two. बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट बच्चों ये सेंटेंस है, ध्यान से देखिएगा यहाँ पे। अब आप देख रहे होंगे बच्चों, जैसे आपने रूल पढ़ा होगा कि अगर दा लगा होगा तो सुपरलेटिव डिग्री या सुपरलेटिव डिग्री के साथ हम दा का यूज करते हैं, आर्टिकल्स में पढ़ा होगा रूल। लेकिन यहाँ पे बच्चों आया हुआ है टू, तो कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहा है सेंटेंस, तो कैसे होगा इसमें देखिएगा। जब कभी कोई भी बच्चों ऐसी फॉर्म आई, ध्यान से समझ लो और देख लो बच्चों इसको, he is the dash of the two, हमें टू में से सिलेक्ट करना है, तो इसका मतलब यहाँ पे हमारी कंपैरेटिव डिग्री आएगी, और कंपैरेटिव डिग्री कैसे यूज करते हैं बच्चों हम, ई आर बनाकर। ओके, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, he is the weaker of the two. ध्यान से समझ लें इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में आता है। नेक्स्ट देखते हैं, Ram was older than Laxman. अब देखिए राम और लक्ष्मण जैसे हम रामायण से जानते हैं कि दोनों भाई थे, लेकिन यहाँ पे ओल्डर यूज हुआ है क्योंकि ब्लड रिलेशन बच्चों हम एल्डर यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे ओल्डर है तो इसका मतलब क्या बच्चों, ये दोनों हो सकता है कोई अलग अलग पर्सन हो। तो यहाँ पे जो हमारा कंपैरेटिव है यूज हो रहा है तो उसके साथ हम देन का यूज करते हैं। एक देन ये भी है बच्चों, कंफ्यूज ना हो जाना, अक्सर बच्चे गलती कर देते हैं टी एच ई एन, तो यहाँ पे जो कंपैरेटिव में यूज होता है बच्चों होता है T H A N. Okay, next देखते हैं, he is junior dash all his colleagues. तो जिनमें बच्चों आई ओ आर होता है, ओके, उनके साथ बच्चों हम टू का यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं, टू का। अदरवाइज कंपैरेटिव में हम जो बच्चे देन का यूज करते हैं। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा होगा। नेक्स्ट देखते हैं, यस पढ़िएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट आपका जो है, अगर मैं कहूँ सेंटेंस है, health is dash preferable to wealth. इसमें दो चीज़ें ध्यान रखनी बच्चों आपने, प्रेफरेबल के साथ आपने टू का यूज करना, पहली बात तो उसके साथ देन नहीं आता, ये भी कंपैरेटिव है। दूसरा, बहुत से बच्चे इसमें मोर का यूज करते हैं, health is more preferable to wealth, जो गलत होगा, इसलिए इसमें कोई भी आर्टिकल सॉरी कोई भी आपका ADJECTIVE नहीं आएगा। ओके, ध्यान से समझ लें, ऐसे सेंटेंसेस को याद जरूर रखिएगा, अक्सर एग्जाम में आते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, dash boys can help the sorry dash boys can play this game. अब इसकी सेंस देखिएगा क्या निकल रही है, यहाँ से सेंस आती है कि बहुत ही कम, ना के बराबर जो हैं वो बॉयज़ जो हैं इस गेम को खेल पाते हैं। तो ना के बराबर का मतलब क्या बच्चों, फ्यू। ओके, जब नेगेटिव सेंस में आता है तो हम क्या यूज करते हैं, फ्यू या फिर लिटिल। जो काउंटेबल होते हैं उनके लिए हम फ्यू यूज करते हैं। Okay, Sohan has sold dash books he had. अब यहाँ देखिएगा, यहाँ से सेंस आ रही है कि जितनी भी बुक्स उसके पास थी उसने सारी की सारी बेच दी। तो जितनी भी का मतलब क्या, सारी की सारी के लिए हम द फ्यू का यूज करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, I know dash of everything. Yes, क्या आएगा बच्चों देखिएगा इसमें, I know dash of everything, यानी कि सब चीज़ों का कुछ कुछ पता है। ओके, बिल्कुल ना तो नहीं है क्योंकि लिटिल नहीं है, तो यहाँ पे क्या है बच्चों, a little, I know a little of everything, सभी चीज़ों का थोड़ा थोड़ा उसको पता है। नेक्स्ट में क्या है देखिए बच्चों, students came to see the fair.
अब यहाँ पे देखिएगा स्टूडेंट्स प्लूरल है, came to see this fair, इस जो यहाँ पे मेला लगा हुआ इसको देखने के लिए बहुत से आए हैं, तो बहुत से का मतलब क्या बच्चों, मैनी। ओके, मैनी ए बच्चों जो है वो सिंगुलर के लिए यूज होता है, मैनी ए, यहाँ कंफ्यूज हो जाता है बच्चों को। ओके, इसके लिए आप दूसरी वीडियोज हमारी देखिएगा चैनल पर जो अवेलेबल हैं, वहाँ पे आपको एक कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, dash work is yet to be done. Yes, अब वर्क बच्चों देखिएगा अनकाउंटेबल है तो मैनी तो इसके साथ नहीं आएगा, तो इसके साथ क्या आएगा बच्चों, much. Okay, much work is yet to be done. Next देखते हैं, there is dash hope of his recovery. Yes, अभी इस सेंटेंस से बच्चों जो मीनिंग निकल कर सामने आता है वही आता है, ना के बराबर जो है उसकी रिकवरी की उम्मीद है, तो ना के बराबर का मतलब क्या बच्चों, little. There is little hope of his recovery. Dash people are truly happy. यह सेंस देखिए बच्चों क्या कहना चाहते हैं, बहुत ही कम ऐसे लोग हैं जो वाकई में खुश होंगे, तो ना के बराबर वाले में क्या यूज होगा बच्चों, फ्यू। देखिएगा आगे next, if you have dash difficulty in solving the question come to me. Yes, if you have dash difficulty in solving, तो ध्यान से सेंस को देखिएगा बच्चों, if you have any. Okay, next में क्या आएगा बच्चों, देखते हैं, पढ़िएगा, he seldom dash makes a mistake. Seldom, और यहाँ पे बच्चों आपने याद रखना है इसके साथ आएगा never. He sorry she seldom और never make makes a mistake. Next देखते हैं, his son is more intelligent than any dash boy of his locality. Yes, जब कभी ऐसी कोई भी बच्चों फॉर्म आती है तो उसमें हम क्या यूज़ करते हैं, अदर। तो his son is more intelligent than any other boy of his locality. बच्चों ये सारी आपके पास आंसर की है। ओके, आप यहाँ से भी जज कर सकते हैं और अपना स्कोर जो बच्चों है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इसी तरह की नेक्स्ट वीडियोज़ के लिए आप जुड़े रहने के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आई होगी आपको तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.